Hello everyone, a very warm welcome to the line concept. और कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट्स? उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे आप सभी और पढ़ाई भी कर रहे होंगे स्टूडेंट्स। अब तक हमने तीन टॉपिक देख लिए हैं एओडी के, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के अंदर, जिसके अंदर हमारा जो कम जो कंटिन्यूस टॉपिक चल रहा है वो है टेंजेंट एंड नॉर्मल। और इसके ऊपर हमने पिछले दो लेक्चर आपके सामने देख लिए हैं ढंग से, वहाँ पर हमने अच्छे से कंसेप्ट के बारे में बात कर ली थी स्टूडेंट्स। और आज मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ उन एक्सरसाइज को जो मैंने आपको दी थी। मैं आपको बता देता हूँ मैंने आपको कहा क्या क्या दिया था। मैंने आपको 8.3 नाम की एक एक्सरसाइज दी थी एक बुक में से, जो आपने की होगी ये मैं उम्मीद करता हूँ। दूसरी बात स्टूडेंट्स ये कि मैंने आपको NCERT 6.3 ये मैंने आपको दी है करने के लिए। तो आज हम लोग 8.3 में से भी कुछ डाउट लेने वाले हैं और आज हम लोग 6.2 में से भी, सॉरी 6.3 में से भी कुछ डाउट हम लोग लेने वाले हैं आज। मैं आपको पहले इंडेक्स बताता हूँ स्टूडेंट्स, उसके बाद में हम बात करेंगे कि आज हम कौन-कौन से डाउट लेने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, बाकी बातें लेक्चर में ही करते हैं। चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो यस एवरीवन, हमारे पास में हमारे जो क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिएगा 8.3 का क्वेश्चन नंबर 6 एंड 7 मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा आज। एंड 6.3 NCERT जो एक्सरसाइज है उसका 8, 16, 17, 18, 21 एंड 23। तो आज हम लोग टोटल 8 क्वेश्चंस इस लेक्चर में देखने वाले हैं स्टूडेंट्स। और इसके अलावा एक क्वेश्चन मेरी तरफ से आपके लिए रहेगा जिसको मैं सबसे पहले कराने जा रहा हूं। इस लेक्चर के सबसे पहले हम लोग मेरा एक क्वेश्चन करेंगे जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। उसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे 8.3 एंड इसके बाद में हम करेंगे स्टूडेंट्स 6.3। तो चलिए देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला जो मेरा क्वेश्चन आपके लिए आज का है वो है फॉर एवरी एक्स, हर एक्स की वैल्यू के लिए prove that for every x straight line this touches the curve this at point A comma B. सवाल समझिए क्या कहना चाहता है कि मेरे पास में कोई कर्व है, उसके एक पॉइंट ए कोमा बी पर ये जो स्ट्रेट लाइन है ये क्या करती है, टच करती है for every value of x. समझ गए मेरी बात को? स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है x upon a plus y by b is equal to two और कर्व का इक्वेशन है मेरे पास में x upon a power n plus y upon b power n is equal to two. समझ गए मेरी बात को कि एक कर्व है उसके एक पॉइंट ए कोमा बी पर यहाँ ये वाली जो लाइन है ये टच करती है, हमें ये बताना है। या मैं ऐसे कह सकता हूँ स्टूडेंट्स कि ये जो लाइन है इस कर्व की टेंजेंट है। क्या कह सकता हूँ, ये लाइन इस कर्व की टेंजेंट है। तो स्टूडेंट्स हमें यही प्रूफ करना है कि ये लाइन क्या है, इसकी टेंजेंट है। समझे मेरी बात को? तो चलिए देखिए, अब ध्यान से देखेंगे, एक बार क्वेश्चन को दोबारा पढ़ेंगे। For prove that for every x, her x की वैल्यू के लिए straight line this touches the curve this at this point. हमें ये बताना है कि ये जो लाइन है ये इस पॉइंट पर टच करती है या फिर ये लाइन इसकी टेंजेंट है। क्वेश्चन समझ में आया? अब आपका सॉल्यूशन भी समझ में आ जाएगा। तो कुछ नहीं करना है स्टूडेंट्स, हमें यहाँ पर लिखना है सॉल्यूशन और उसके बाद में मुझे लेना है कर्व एक्स बाई ए की power n plus y upon b की power n is equal to two, और इसका करना है हमें डिफरेंशिएशन। ठीक है, चलिए करिए। एन वन अपॉन ए तो सर बाहर ले लीजिए आप, वन अपॉन ए की पावर एन, ये तो मैंने बाहर ले लिया, वन अपॉन ए की पावर एन, एंड मैंने एक्स की पावर एन का किया तो n x n minus one, ठीक है, प्लस यहाँ पर मैंने वन अपॉन बी की पावर एन को कॉमन ले लिया। भाई मैंने वन अपॉन बी की होल पावर एन को कॉमन लिया तो वन की पावर एन तो वन ही होगा, एंड बी की पावर एन बी की पावर एन रहेगा। यहाँ आ जाएगा n y n minus one, और वाई का करना चाहते हैं तो d y upon d x is equal to zero. और स्टूडेंट्स यहाँ से क्या करूँगा, एन को कॉमन लेके ज़ीरो कर दूंगा सबसे पहले तो, तो मेरे पास बचेगा a power n x power n minus one plus one upon b power n y power n minus one d y by d x is equal to zero. और मैंने यहाँ से d y by d x का वैल्यू निकालने का कोशिश किया तो मेरे पास में क्या आ गया स्टूडेंट्स, ये पूरा का पूरा उस साइड में, यानी वन अपॉन या फिर मैं x power n minus one upon a power n, ठीक है। और इस वाली टर्म को, जो ये वाली टर्म है d y by d x के साथ में, इसको मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ये आ जाएगा b power n divided by y power n minus one. समझे मेरी बात को? क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, d y by d x is equal to minus के जगह माइनस एक्स अपॉन वाई की power n minus one multiply by b upon a की पावर एन। लिख सकते हैं इस तरह से? यस भैया लिख सकते हैं। अब मुझे ये क्या मिला, d y by d x से मुझे टेंजेंट का स्लोप मिला, और मुझे किस पॉइंट पर चाहिए, मुझे ए कोमा बी पर चाहिए। तो ये तो हो गया एक्स का वैल्यू, ये हो गया वाई का वैल्यू। चलिए यहाँ पर पुट करते हैं d y by d x, और इसको मैं एम वन भी बोल सकता हूँ, स्लोप ऑफ टेंजेंट। तो देखिएगा आप, इज इक्वल टू माइनस की जगह माइनस, ए की जगह रख दिया सर ए, वाई की जगह पर b, n minus one multiply by b upon a की पावर एन। क्या आपकी मेरी बात समझ में आई? थोड़ा सा इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिएगा m one is equal to d y by d x is equal to, देखिए मैं इसको माइनस को एज इट इज रखा मैंने, a power n minus one, a power n minus one upon b power n minus one multiply by b power n upon a power n.
समझेगा मेरी बात को? देखिए जब ये ए पावर एन ऊपर जाएगा तो यहाँ पर क्या है, ए की पावर एन माइनस वन, तो जब ये ऊपर जाएगा तो ए की पावर माइनस एन हो जाएगा। यहाँ देखिएगा M one is equal to d y by d x at a comma b is equal to, ये ऊपर जाएगा तो ए की पावर माइनस एन हो जाएगा, और जब आप इसमें ऐड करोगे तो एन से एन कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ ए की पावर माइनस वन बचेगा सर। समझे मेरी बात को, ए की पावर माइनस वन बचेगा। और सिमिलरली जब आप इस बी की पावर एन को नीचे लेकर आएंगे तो ये बन जाएगा बी की पावर माइनस एन, और इसमें ऐड होगा तो एन से एन कट गया, यहाँ बचेगा बी की पावर माइनस वन। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ बी अपॉन ए? तो मेरे पास में एट लास्ट स्लोप क्या आ गई, बी अपॉन ए आ गई। ठीक है, चलिए इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालते हैं हम। तो equation of tangent, equation of tangent निकाल लेते हैं। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या है, ये रही, y माइनस वाई वन का वैल्यू है b is equal to m, यानी कि b अपॉन ए। देखिए ध्यान से, ये माइनस भी लेकर चलो साथ में, यहाँ पर स्टूडेंट्स माइनस भी है, ठीक है ना, ये माइनस मत भूल जाना बस। तो माइनस माइनस यहाँ है x माइनस ए। थोड़ा सा इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, देखिए किस तरह से। यहाँ पर मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई किया, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो a y minus a b is equal to minus का बी एक्स प्लस का ए बी। समझ में आई आपकी बात? इस बी एक्स को उठाकर मैं इस तरफ ले आता हूँ तो बनेगा b x plus a y, a y is equal to two a b. पूरी की पूरी इक्वेशन में ए बी से डिवाइड करने पर, पूरी की पूरी इक्वेशन में ए बी से डिवाइड कर रहा हूँ एवरीवन। यहाँ ए बी से डिवाइड किया तो ये बनेगा एक्स बाई ए, यहाँ ए बी से डिवाइड कर रहा हूँ तो ये बनेगा y upon b is equal to two, और ये मेरी आ गई टेंजेंट। समझे आप मेरी बात को? तो हमारा प्रूफ हो गया कि यही टेंजेंट है, देख लीजिए आप। ठीक है, हमें ये प्रूफ करना था कि ये जो लाइन है वो इस कर्व को टच करके जाती है, that means ये इसकी टेंजेंट है। ये हमें प्रूफ करना था और हमने कर्व को लेकर के टेंजेंट निकाल दी और वो टेंजेंट वो ही है जो हमें दी हुई है। ठीक है, तो हम बोलेंगे यहाँ पर हैंस प्रूव्ड। तो इस तरह से आप प्रूफ करेंगे, आप टेंजेंट निकाल लिए वहाँ पर। समझ में आया एवरीवन? तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को करेंगे। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे डाउट और देखते हैं 8.2 का क्वेश्चन। देखिए देखिए एवरीवन, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है और ये 8.2 से मैंने लिया है। क्या कह रहा है यहाँ पर, find the equation of tangent at t is equal to pi by two.
To the curve x equal to this and y is equal to this. ये हमने डिफरेंशिएशन पढ़ा था पैरामेट्रिक फॉर्म के अंदर, वहीं आपको ये क्वेश्चन मिलेगा इस टाइप का। हमें क्या निकालना है बेसिकली, हमें तो भैया कोई कर्व है सपोज हमारे पास में, हमारे पास में कोई कर्व है, तो इस कर्व के किसी पॉइंट पर मुझे टेंजेंट निकालनी है सर। इस कर्व के इस पॉइंट पर मुझे टेंजेंट निकालनी है और इसकी टेंजेंट को मैं बोलता हूँ एम वन, या फिर मैं इसको बोल सकता हूँ d y by d x at x one comma y one. ये जो मेरा पॉइंट है इसको मैं x one comma y one बोलता हूँ। इतनी बात तो आपकी क्लियर है। तो भैया सबसे पहले मेरे को d y by d x निकालना पड़ेगा यहाँ पर। चलिए निकालते हैं, आइए देखते हैं हम लोग कि हम लोग d y by d x कैसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमें x is equal to a sine cube t दिया हुआ है, तो यहाँ मैं क्या निकालूंगा, d x upon d t, बच्चे बच्चे को पता है, multiply by three sine square t and sine t का करेंगे तो sir cos t. Equation number first बात करते हैं, y का जो कर्व दिया हुआ है y is equal to b cos cube t, तो d y upon d t that is equal to b multiply by three cos cube t multiply by cos का हो जाएगा माइनस का साइन टी। ये इक्वेशन नंबर टू है, this is equation number one. Equation number two divided by equation number first, ठीक है। तो इसको आप रखिए d y by d t divided by d x upon d t, ठीक है। और यहाँ पर आप d y by d t का वैल्यू रखिए, ये रही minus b multiply by three cos cube t multiply by sine t divided by, ये रहा मेरे पास में value a three a sine square t cos t. समझे आप मेरी बात को? यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और एट लास्ट मेरे पास में आ जाएगा यहाँ पर d y by d x. अब क्योंकि मेरे पास में यहाँ पर एक्स वन वाई वन की फॉर्म में नहीं आया है ये, यहाँ तो हमें चाहिए t equal to pi by two पर, तो किस पर चाहिए मुझे, t is equal to pi by two पर। तो वैल्यू देखिए आप, पहले तो मैं निकाल लेता हूँ d y by d x. देखिए माइनस का बी अपॉन ए, कोस से कोस कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा students cos square t, sine से एक साइन कैंसिल हो जाएगा, this is cos square t, okay, sine cancel हो गया, तो यहाँ बचेगा कोस अपॉन साइन टी। समझ में आया आपकी बात? कोस अपॉन साइन क्या होता है? कोस अपॉन साइन होता है सर माइनस का b upon a cot t. समझे आप मेरी बात को? और यहाँ पर आप निकाल लीजिए एम वन, यानी कि m one is equal to m one is equal to d y by d x at t is equal to pi upon two. तो minus b as it is, a as it is, Cot pi upon two, और हम लोग कोट पाई बाई टू पर वैल्यू निकालना चाहते हैं और कोट पाई बाई टू पर वैल्यू आता है सर जीरो। तो अब देखिए स्टूडेंट्स, मुझे मिल गया यहाँ पर एम वन मिल गया। मुझे क्या चाहिए इक्वेशन निकालने के लिए, मुझे sir x one and y one का वैल्यू चाहिए। अब देखिए मैं एक्स वन और वाई वन का वैल्यू कैसे निकाल रहा हूँ। जो मुझे कर्व दिया हुआ है ना स्टूडेंट्स, वो मुझे एक्स एंड वाई के फॉर्म में दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि ये पॉइंट्स इस कर्व को भी सेटिस्फाई कर रहे होंगे। और इसका slope t equal to pi by two पर मैंने निकाल लिया, तो क्यों ना मैं टी का वैल्यू जब मुझे पता है पाई बाई टू, तो क्यों ना मैं इसको यहाँ पुट कर दूँ, तो मुझे ये पॉइंट भी मिल जाएगा। समझ रहे हैं बात को? तो मैं यहाँ पुट कर रहा हूँ एवरीवन, देखिए x one is equal to a sine cube pi by two comma y one is equal to b cos cube pi by two. समझे आप? तो x one is equal to यहाँ आएगा स्टूडेंट्स ए, क्या आएगा सर? ए आएगा, क्योंकि पाई बाई टू होता है one, sine pi by two one होता है। एंड मैं आपसे वाई वन की बात करूँ स्टूडेंट्स, तो वाई वन आ जाएगा यहाँ पर जीरो, क्योंकि cos pi by two zero होता है। तो इस तरह से हम यहाँ पर पॉइंट निकालेंगे, बस यही थोड़ा सा यहाँ पर ट्विस्ट है, ठीक है। इसके आगे देखिए मेरे साथ साथ equation of tangent, equation of tangent. तो देखिए at, at x one is equal to a and y one is equal to zero. देखिएगा y minus y one is equal to m x minus x one, ऐसे ही निकालते हैं। यहाँ पुट कीजिए y minus zero is equal to m की जगह zero, x minus x one का वैल्यू है ए, क्योंकि ये जीरो है तो ये पूरी की पूरी R H S term zero हो गई, तो यहाँ मिलेगा y is equal to zero. ठीक है everyone, this is our required answer. बस ये छोटा सा यहाँ पर ट्विस्ट था, ठीक है। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर सेवन। चलिए देखते हैं, ये वाला नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the equation of normal at pi by three comma three pi by three by four of curve y is equal to sine square x. Suppose हमारे पास में कोई भी ऐसे कर्व है और इस पर एक टेंजेंट जा रही है स्टूडेंट्स, और इस टेंजेंट का हमें इक्वेशन फाइंड करना है। यस, टेंजेंट का नहीं करना है, नॉर्मल का इक्वेशन फाइंड करना है, ठीक है। तो नॉर्मल के स्लोप को हम लोग एन टू कहते हैं और इसको हम लोग एम वन कहते हैं, ठीक है भैया। इसकी बात करूं कर्व की तो ये दिया हुआ है y is equal to sine square x, और यहाँ पर हमें पॉइंट भी दिया हुआ है everyone, this is called x one comma y one, और ये हमें दिया हुआ है this is pi upon three comma three upon four. तो इसमें ऐसा कुछ था नहीं। चलिए देखते हैं। जैसे ही हमारे पास में सॉल्यूशन हमने लिखा, हमारे पास में है y is equal to sine square x. सबसे पहले यहाँ पर हम लोग d y by d x करेंगे तो ये आ जाएगा टू साइन एक्स, और साइन एक्स का करेंगे तो आ जाएगा सर कॉस एक्स। चलिए यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग स्टूडेंट्स, हमें इस पॉइंट पर चाहिए d y by d x, हमें इस पॉइंट पर चाहिए, तो ये पॉइंट हम लोग पुट करेंगे यहाँ पर d y by d x At pi by three comma three pi three by four. Okay, तो टू की जगह टू, एक्स की जगह पर पाई बाई थ्री, तो sine pi upon three comma cos pi upon three. तो यहाँ पर students this is the value of m one and m one is equal to d y by d x at pi by three comma three by four is equal to two की जगह two multiply by sine sixty root three upon two, cos sixty one upon two. देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, मेरे पास एट लास्ट आ गया रूट थ्री बाई टू और दिस इज एम वन। समझ में आया स्टूडेंट्स? एम वन क्या है भैया? एम वन तो टेंजेंट की स्लोप है, हमें चाहिए किसकी? हमें तो चाहिए नॉर्मल की। तो अब हम नॉर्मल की निकालेंगे। We know that m one multiply by m two is equal minus one. M one का वैल्यू है root three upon two, m two का यहाँ से हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे, this is m two is equal to minus का टू अपॉन रूट थ्री। समझ में आया स्टूडेंट्स? और हम निकालेंगे equation of normal. Equation of normal क्या होता है sir? Y minus y one is equal to m two x minus x one. ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिए कि एम वन तो टेंजेंट का स्लोप होता है और एम टू नॉर्मल का स्लोप होता है, इस बात को ध्यान रखिए आप। बस दोनों के अंदर इक्वेशन में एक ही चीज़ का फर्क होता है, टेंजेंट और नॉर्मल में। यहाँ पर एम वन की जगह पर एम टू आ जाता है, बस यही फर्क है। Y minus this is y one का वैल्यू है three upon four, m two का वैल्यू है स्टूडेंट्स अभी अभी हमने निकाला माइनस का टू बाय रूट थ्री और x माइनस एक्स वन का वैल्यू है this is pi upon three. समझ में आया एवरीवन? थोड़ा सा इसको हमें सॉल्व करने की ज़रूरत है। देखिए four y minus three divided by four, और यहाँ पर एवरीवन क्या कर रहा हूँ मैं, मैं यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, रूट थ्री से इधर कर दिया एंड माइनस टू से अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस का टू पाई बाई थ्री। यहाँ अंदर मल्टीप्लाई करेंगे four root three y minus three root three divided by four is equal to minus का two plus two pi upon three. समझ रहे हैं? इस फोर को आप इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, तो ये बनेगा four root three y minus three root three is equal to minus का eight plus eight pi upon three. ठीक है एवरीवन, और बाकी आप इसको सेट कर लीजिए अच्छे से, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, this is two x, this is two x and this is eight x. इसको सेट कर लेंगे एवरीवन और इस तरह से हमें ये आंसर मिल जाएगा। ठीक है, इसको आप थोड़ा सा और अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम।
और यहाँ भी छोड़ना चाहे तो छोड़ सकते हैं, वैसे आप आगे सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है, कैलकुलेशन मैं आगे नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन मैंने आपको बताया 8.3 से लेकर। अब चलिए हम लोग जाते हैं NCERT के एग्जाम्पल्स पर और बड़े ही अच्छे एग्जाम्पल्स डिस्कस करने वाले हैं स्टूडेंट। चलिए देखिए मेरे साथ, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन हमारे सामने है और इस क्वेश्चन में एक छोटी सी प्रॉब्लम ये आ सकती है आपको कि इन दोनों पॉइंट्स से हमें जो लाइन मिलेगी वो आप शायद नहीं निकाल पाएँ अगर आपको इलेवंथ क्लास का कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो। तो चलिए देखिए मेरे साथ साथ everyone, find the point on the curve y is equal to x minus two का whole square at which the tangent is parallel to the chord joining the point this and this. समझिए बात को, एक कर्व है मेरे पास में साहब, और एवरीवन उस कर्व के एक पॉइंट पर एक टेंजेंट का इक्वेशन हमें फाइंड करना है। नहीं है साहब, इक्वेशन नहीं, हमें यहाँ पर पॉइंट फाइंड करना है। X one comma y one का पॉइंट हमें फाइंड करना है इस कर्व पे, जिस कर्व का हमें इक्वेशन पता है y is equal to x minus two raise to whole square, ठीक है। और जो टेंजेंट है एवरीवन, वो टेंजेंट इस कर्व की दो पॉइंट्स को मिलाने के बाद में हमें जो कोड मिलेगी उसके पैरेलल है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा पैरेलल बना देता हूँ उसको, पैरेलल बना देते हैं, कोड के पैरेलल है, ठीक है। और कोड के दोनों पॉइंट्स हमें दिया हुआ है two comma zero and this is students four comma four. समझे बात को, ये एग्जैक्ट डायग्राम है। अब आप क्वेश्चन को पढ़िए, जो हमारी टेंजेंट है वो हमारी इस कोड के पैरेलल है। आपको मैंने सिखाया था कि, कि अगर मेरे पास में एक टेंजेंट है और टेंजेंट के पैरेलल एक दूसरी लाइन है तो आप दोनों जो लाइंस हैं उनकी स्लोप इक्वल कह सकते हो स्टूडेंट्स। यानी कि अगर मैं इस वाले टेंजेंट की स्लोप को m1 कहूँगा ना, तो इसके पैरेलल की स्लोप भी कितनी है भैया, m1 है। बस यही ट्विस्ट है स्टूडेंट्स यहाँ पर। अब यहाँ पर हमें इसका स्लोप नहीं पता सर, तो इसका स्लोप कैसे निकालेंगे? मैं इसका नाम दे देता हूँ कुछ ना कुछ पी क्यू एंड आर। तो देखिए सॉल्यूशन देखिए everyone, slope of line Q R, मैं क्यू आर का स्लोप निकालना चाहता हूं, कैसे निकालूंगा? Slope of line passing through two points, दो पॉइंट्स से जाने वाली लाइन का स्लोप हमें निकालना है। कैसे निकालते हैं? इसको मान लेते हैं एक्स वन वाई वन, इसको कह देते हैं हम लोग एक्स टू वाई टू, और इसका स्लोप हम निकालते हैं everyone y two minus y one upon x two minus x one, इस तरह से निकालते हैं स्टूडेंट्स। तो मैं इसको एम वन कह सकता हूँ, this is M one is equal to y two क्या है zero minus four, this is zero minus four and two minus four, तो यहाँ मिल जाएगा minus four divided by minus का टू। तो स्टूडेंट्स मेरे पास में वैल्यू आ जाएगा एम वन का टू। तो हमने इस वाली कोड का स्लोप निकाल लिया है एम वन। तो भैया मुझे एक बात बताओ, इसका स्लोप भी टू हो जाएगा क्या? ठीक है, तो मैं कहूँगा हैंस सो वॉट एवर जो आप लिखना चाहें। सो स्लोप ऑफ टेंजेंट कैसे निकालेंगे, M one is equal to two, तो इसका स्लोप भी कितना हो जाएगा एवरीवन, टू हो जाएगा इसका स्लोप भी। तो हमने एम वन निकाल ली, तो इसको इक्वेशन नंबर वन हम दे देते हैं साहब, दे दिया हमने। Now now equation of curve, equation of curve देखिए क्या है हमारे पास में है, y is equal to students x minus two का होल स्क्वायर। आपको ये भी पता है कि कर्व की इक्वेशन का डिफरेंशिएशन करके उसमें पॉइंट पुट करूंगा तब भी स्लोप आएगा टेंजेंट का, तो कर रहे हैं वही काम। देखिए d y by d x is equal to two of x minus two, और एक्स माइनस टू का करूंगा तो वन हो जाएगा, that is no problem. Okay, हमें चाहिए एम वन, वो कैसे निकलेगा, d y by d x at x one comma y one is equal to two x one minus two. समझे क्या? इसको आप दे दीजिए equation number one and two. अब तो भैया बच्चा बच्चा पता लगा सकता है कि क्या करना है sir. By equation number one and two, इन दोनों को इक्वल कर दीजिए। This is two x x one minus two is equal to two, तो टू से टू कैंसिल हो गया। यहाँ क्या बचा है स्टूडेंट्स, यहाँ वन बचा, ठीक है ना, टू नीचे चला जाएगा तो यहाँ वन बचेगा, तो x one is equal to आ जाएगा two plus one that is equal to three, तो एक्स वन का वैल्यू आ गया three. At x one is equal to three आप कर्व इक्वेशन में पुट करिए तो वाई वन आ जाएगा यहाँ पर थ्री माइनस टू का स्क्वायर यानी कि वन, तो थ्री एंड वन मेरे पास में पॉइंट आ गया स्टूडेंट्स थ्री एंड वन। ये क्या पॉइंट है, थ्री कोमा वन है students, three minus two. Okay, तो चलिए एवरीवन, ये हमारा एक क्वेश्चन हुआ क्वेश्चन नंबर एट। चलिए करते हैं बात नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Yes everyone, this is our next question. और देखिए क्या कह रहा है, show that the tangents to the curve, इसके ऊपर जो टेंजेंट्स हैं इस कर्व के ऊपर एट द पॉइंट्स, पॉइंट्स के ऊपर where x equal to two, वो x इक्वल टू टू पे and x equal to minus two पे, दोनों के दोनों टेंजेंट्स क्या हैं, पैरेलल हैं। ठीक है एवरीवन, तो आप मुझे ये बताइए स्टूडेंट्स, जब दोनों टेंजेंट्स आपस में पैरेलल हैं तो क्या उनके स्लोप्स इक्वल होंगे क्या? यस, तो हमें यही दिखाना है यहाँ पर कि दोनों के दोनों जो टेंजेंट्स हैं उनके स्लोप क्या हैं, इक्वल हैं। चलिए देखिए सॉल्यूशन, मेरे पास में कर्व है seven x cube plus eleven, यही है मेरे पास में कर्व। और एवरीवन मुझे करना क्या है, यहाँ पर मुझे सबसे पहले d y by d x को फाइंड करना है। D y by d x आया यहाँ पर twenty one x square plus eleven तो नहीं आएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, हमें चाहिए m one is equal to d y by d x at X one comma y one, x one comma y one पे, तो वो यही तो है ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये मेरे पास में x one comma y one पे स्लोप आ चुका है टेंजेंट का। अब मैं चेक करूंगा at x equal to two, यानी कि मैं एक्स वन का वैल्यू ले रहा हूँ टू, तो एक्स वन का वैल्यू पे एम वन क्या आता है, d y by d x at two comma y one. भैया वाई वन कुछ भी हो सकता है ना, क्योंकि वाई वन तो है ही नहीं, तो हम वाई वन मान लेते हैं सिर्फ। तो twenty one multiply by two का स्क्वायर, तो यहाँ आएगा टू टू ज़ा फोर, और यहाँ पर सोल्व करेंगे तो आएगा एटी फोर, समझ गए। And, and at x equal to minus two, x one is equal to minus two, तो यहाँ पर अगर मैं एम वन निकालना चाहूँ तो ये आ जाएगा d y by d x at minus two comma y one, तो ये आ जाएगा twenty one multiply by minus two का होल स्क्वायर, तो ये भी सर आ गया एटी फोर। तो इस वाले टेंजेंट का स्लोप भी एटी फोर है, इस वाले टेंजेंट का स्लोप भी एटी फोर है, तो मैं बोलूँगा hence here both slopes are equal, both slopes are equal, hence tangents are parallel. लिख सकते हैं सर ऐसा, और हैंड्स प्रूफ भी कर दीजिए यहाँ पर, समझे। चलिए देखते हैं हम लोग हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का मैं आपको नंबर बता देता हूँ स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है NCERT का, ठीक है। अब देखते हैं हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए एवरीवन, क्वेश्चन बहुत ईजी सा है। क्या कहना चाह रहे हैं कि find the points on the curve y is equal to x cube at which the slope of the tangent is equal to the y coordinate of the points. मेरे पास में एक स्लोप है स्टूडेंट्स, और इस स्लोप, सॉरी, मेरे पास में एक कर्व है y is equal to x cube, और मुझे क्या करना है, इस पर पॉइंट्स को फाइंड करना है यहाँ पर जहाँ से स्टूडेंट्स जो टेंजेंट जा रही है, और इस टेंजेंट का जो स्लोप है ना स्टूडेंट्स, वो y कोऑर्डिनेट के इक्वल है, is equal to the y coordinate. वो स्लोप क्या है भैया, y कोऑर्डिनेट के इक्वल है। तो कुछ नहीं करना, इस कर्व से हमें स्लोप निकालनी है और स्लोप को हमें y कोऑर्डिनेट के इक्वल करना है, बस ये काम हमें करना है यहाँ पर। देखिए solution, y is equal to x cube, मैंने dy by D x निकाला सर, इस पॉइंट को मैंने यहाँ पर अज्यूम कर लिया x one comma y one, ठीक है। तो dy by D x निकाला three x square, this is three x square, और मैं एम वन फाइंड करना चाहता हूँ तो d y by d x at x one comma y one, तो थ्री एक्स वन का square. According to question, according to question M one is equal to y. M one किसके इक्वल है? वाई कोऑर्डिनेट के इक्वल है। तो वाई कोऑर्डिनेट के इक्वल कर दीजिए आप इसको उठाकर। Three x one square is equal to, अब वाई कोऑर्डिनेट की बात करूं तो वाई कोऑर्डिनेट क्या है? वाई कोऑर्डिनेट जब मेरा एक्स वन को, एक्स कोऑर्डिनेट तो एक्स वन है और वाई कोऑर्डिनेट मेरा वाई वन है सर, समझे मेरी बात को। एक्स कोऑर्डिनेट तो मेरा एक्स वन है और वाई कोऑर्डिनेट मेरा वाई वन है, तो यहाँ वाई वन के इक्वल करूंगा स्टूडेंट्स मैं, समझे मेरी बात को। यहाँ पर मैं वाई वन के इक्वल करूंगा। This is the equation, okay. और ध्यान से देखिए equation number first, at x one comma y one, x one comma y one पे कर्व की इक्वेशन क्या बन जाएगी? Y one is equal to x one cube, this is equation number two, ठीक है। तो equation number one and equation number two से इन दोनों को आप इक्वल कर दीजिए, तो यहाँ मिलेगा three x one square is equal to x one cube, ठीक है एवरीवन। यहाँ से हमारा एक्स स्क्वायर, एक्स वन स्क्वायर से एक्स वन स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, जो चीज़ कैंसिल होती है वो इक्वल टू ज़ीरो होती है, ठीक है। दूसरी बात, क्या बच गया सर, क्या बच गया? Three x one, sorry three is equal to x one, तो x one is equal to एक बच गया मेरे पास में three. Put in equation one, equation one में पुट कर दीजिए, इक्वेशन कर्व में पुट कर दीजिए, किसी में ही पुट कर सकते हैं, दोनों रिलेशन सही है यहाँ पर। चलिए यहाँ पुट करते हैं, इक्वेशन वन में पुट कर देते हैं, तो three multiply by zero that is equal to y one की वैल्यू भी आ गई सर ज़ीरो, तो y one is equal to zero. यहाँ देखिएगा and x one is equal to three है, x one is equal to मेरे पास में थ्री है, तो चलिए यहाँ पुट करते हैं थ्री, तो three multiply by three multiply by three that is equal to y one, तो वाई वन का वैल्यू आ गया ट्वेंटी सेवन। समझे स्टूडेंट्स? तो यहाँ देखिए आप पॉइंट्स क्या निकल गए भैया, पॉइंट्स निकल गए स्टूडेंट्स, दो पॉइंट्स हमारे पास में आए। फर्स्ट पॉइंट तो मेरे पास में आया जब x इक्वल टू ज़ीरो था तो y इक्वल टू भी ज़ीरो था, तो ज़ीरो कोमा ज़ीरो। दूसरा पॉइंट जब मेरे पास में x इक्वल टू थ्री था तो मेरा y इक्वल टू ट्वेंटी सेवन था, ठीक है, तो थ्री कोमा ट्वेंटी सेवन। तो ये दो पॉइंट्स स्टूडेंट्स हमने यहाँ पर फाइंड कर लिए हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स। तो देखिए एवरीवन, हमारा ये वाला आज का क्वेश्चन है, next question number 18, for the curve y is equal to four x cube minus two x power five, find all the points at which the tangent passes through the origin. वो हमें सारे पॉइंट निकालने हैं जिसके लिए जो टेंजेंट है वो ओरिजिन से पास करती है एवरीवन। देखिए आप ध्यान से, जैसे मेरे पास में ये रेक्टेंगुलर एक्सिस है एक्स एंड वाई, और हमारी जो टेंजेंट है वो ओरिजिन यानी कि जीरो जीरो से पास करती है, तो वो हमें सारे पॉइंट निकालने हैं टेंजेंट के उस कर्व पर।
X one comma y one का वैल्यू हमें यहाँ पर फाइंड करना है एवरीवन। समझ में आई आपके बात? टेंजेंट की इक्वेशन हम लोग एम वन से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट बात देखिए क्या करना है हमें यहाँ पर। हमें सबसे पहले यहाँ पर स्टूडेंट सॉल्यूशन लिखना है और स्टूडेंट्स हमें ये देखना है कि हमारा जो कर्व है वो क्या है, y is equal to four x cube minus two x power five. और मैं यहाँ पर स्टूडेंट्स निकाल लूँगा d y by d x is equal to eight x square minus ten x power four. और क्योंकि मुझे एम वन निकालना है, ये एम वन इस टेंजेंट का स्लोप चाहिए एवरीवन, ठीक है। तो स्लोप कैसे मिलेगा, d y by d x at x one comma y one पर मिलेगा, ठीक है। तो कैसे आएगा स्टूडेंट्स, ट्वेंटी फोर नहीं ट्वेंटी फोर क्यों, ट्वेल्व की जगह ट्वेल्व, यहाँ पर हम लोग एक्स वन पुट कर देंगे, x one square minus ten x one power four. समझ में आता है एवरीवन आपको? तो ये हमें मिल गया students m one is equal to d y by d x at x one comma y one पर value twelve x one square minus hundred ten x one power four. तो ये तो स्टूडेंट्स हमें मिल गया एक्स वन, ठीक है। दूसरी बात करते हैं स्टूडेंट्स की हमें एम वन मिल गया, थोड़ा सा यहाँ पर हमें दिमाग लगाना पड़ेगा कि इस वाले स्लोप का एम वन हमें मिल गया, तो हम क्या करें, इसकी एक इक्वेशन निकाल लेते हैं। देखिए तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट मैं निकालना चाहता हूँ, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पॉइंट क्या है, एक्स वन वाई वन ही है, तो y minus y one is equal to m one x minus x one, तो y minus y one is equal to m one के जगह पर मैं पुट कर देता हूँ ये वाली term twelve x one square minus ten x one power four और x minus x one as it is, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि मेरी जो टेंजेंट है वो ओरिजिन से पास करती है। That means ये ओरिजिन जो जीरो जीरो है ये इस टेंजेंट की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, यस करेगा। तो मैं बोलूंगा this passing through, this passing through origin, यानी कि students x equal to zero and students y is equal to be zero. तो यहाँ पुट कर दीजिए x equal to zero, y is equal to zero, तो वाई वन बच जाएगा सिर्फ और सिर्फ minus twelve x one square minus ten x one power four और यहाँ ब्रैकेट में आ जाएगा जीरो माइनस एक्स वन। इस वाले माइनस को आप आगे ले आइए, एक्स वन को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस से माइनस को कैंसिल कर दीजिए, क्या आ जाएगा y one is equal to twelve x one power cube minus ten x one power five.
ठीक है भैया, तो y1 का वैल्यू मेरे पास में आ गया। अब आप ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि y1 की इक्वेशन हमारे पास में आ चुकी है y1 के इक्वल टू में, तो इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन दे दिया। आप ध्यान से देखिए कि ये जो पॉइंट है ये पॉइंट कर्व पे भी है और ये पॉइंट लाइन पर भी है, तो ये कर्व की इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा और ये टेंजेंट की इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा। तो क्या मैं कह सकता हूं curve at x one comma y one, curve की equation at x one comma y one पे, ये रहा कर्व। तो y is equal to जो ये इक्वेशन थी मैंने y की जगह पर y one रख दिया और x की जगह पर x one रख दिया, तो यहाँ आ जाएगा four x one cube minus two x one power five. तो एक इक्वेशन सर हमारे पास में ये आ गई, ठीक है। तो by equation number one and two आप इन दोनों को स्टूडेंट्स आपस में इक्वल कर दीजिए। देखिए कैसे, twelve x one cube minus ten x one power four, four x one cube minus two this, ठीक है एवरीवन। यहाँ से आप एक्स वन का क्यूब कॉमन ले लीजिए, टू एक्स वन का क्यूब, तो यहाँ बचेगा सिक्स एक्स वन तो बाहर आ ही गया, minus five x one cube is equal to, यहाँ देखिएगा टू एक्स वन क्यूब हमने बाहर निकाला तो यहाँ बचेगा two minus x one square, ये कट जाएगा एक्स वन क्यूब से एक्स वन क्यूब, तो x one is equal to zero हमारा एक सॉल्यूशन होगा स्टूडेंट्स। और इसके अलावा जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम आपको डायरेक्टली आंसर दिखा देते हैं, x इक्वल टू एक तो आएगा प्लस वन और स्टूडेंट्स x इक्वल टू एक आएगा माइनस वन, ये तीन वैल्यूज हमारे पास में आएगी। और जैसे ही इसको आप पुट करते हैं कर्व इक्वेशन के अंदर तो x इक्वल तो आपके पास में जो पॉइंट्स आएंगे वो तीनों पॉइंट्स मैं लिख रहा हूँ स्टूडेंट्स, जीरो कॉमा जीरो, जीरो रखने पर जीरो ही आएगा, एंड स्टूडेंट्स प्लस वन रखने पर टू आएगा, प्लस वन रखने पर आपके पास में टू आएगा, एंड माइनस वन रखने पर स्टूडेंट्स आपके पास में माइनस का टू आएगा एवरीवन, ठीक है। तो ये आंसर है इसका, आप लिख लीजिए स्टूडेंट्स, मैंने कैलकुलेशन आप पर छोड़ दी है। चलिए देखते हैं हम हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए एवरीवन, हमारे पास में एक बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन है और 23 इसका सीरियल नंबर है और मैं इस क्वेश्चन को बताता हूँ आपको कि करना क्या है। आपको क्वेश्चन नंबर 21 में डिस्कस नहीं कर रहा हूँ आपके सामने, क्योंकि 21 जैसा जो क्वेश्चन है मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में करवा दिया है। हमारा जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स क्या कह रहा है, prove that the curves x is equal to y square and x y is equal to k. It is a very very important question basically.
Cut at right angle, cut at right angle, हमें ये बताना है कि दोनों कर्व राइट एंगल पे कट करते हैं। Cut at right angle if यदि eight x square is equal to one है तो, अगर ये कंडीशन है तो बताइए कि दोनों के दोनों राइट एंगल पर टच करते हैं, कट करते हैं। या फिर मैं ऐसे कह सकता हूं कि अगर दोनों के दोनों राइट एंगल पे कट करते हैं तो ये कंडीशन है। भाई दोनों बात सत्य है अपनी जगह पर, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स सॉल्यूशन लिख के। मैंने आपसे एक छोटी सी बात बताई, आपको एक छोटी सी बात मैंने कही स्टूडेंट्स कि अगर दो कर्व आपके पास में हो और दोनों के दोनों कर्व अगर 90 डिग्री पर कट कर रहे हैं तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि उनकी जो उस पॉइंट पर टेंजेंट है ना स्टूडेंट्स, वो टेंजेंट भी 90 डिग्री पर कट कर रही होगी। ठीक है एवरीवन, अगर फर्स्ट वाले कर्व को मैं C1 मानता हूं और उसकी टेंजेंट को मैं M1 मानता हूं स्लोप को, ठीक है, और दूसरे वाले कर्व को अगर मैं C2 मानता हूं और उसकी जो टेंजेंट है उसको एवरीवन मैं, अ, M2 slope से डिनोट करता हूं, तो हमें सिंपल सा एक रिजल्ट पता आएगा, वो है m1 multiply by m2 is equal to minus one. समझ गए आप मेरी बात को? तो ये रिजल्ट हमें पता होना चाहिए स्टूडेंट्स, समझ गए मेरी बात को? ऐसी बात होती है। तो m1 multiply by m2 is equal to minus one, ठीक है, क्योंकि हमें दोनों कर्व दिए हुए हैं, फर्स्ट वाले कर्व की हमें इक्वेशन दी हुई है x is equal to y square, दूसरे वाले कर्व का हमें इक्वेशन दिया हुआ है x y is equal to k। तो स्टूडेंट्स क्या मैं ये वाला पॉइंट निकाल सकता हूँ इनका, जहां पर ये दोनों के दोनों इंटरसेक्ट कर रही हैं? यस एवरीवन, मैं निकाल सकता हूँ। कैसे निकाल सकता हूँ? यहाँ से x1 की वैल्यू उठाओ और यहाँ पुट करो, ठीक है। तो देखिए C1 जो कर्व है वो दिया हुआ है x1 x is equal to y square and C2 जो कर्व है वो है x y is equal to k। इसको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट दीजिए, इसको आप टू दीजिए। तो by equation number one and two, यहाँ से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर उठाया और यहाँ पुट किया तो क्या हो जाएगा, y square dot y is equal to students k, y cube is equal to k and y is equal to k का वैल्यू आएगा वन अपॉन थ्री। और जैसे ही मैं y का value one upon three put करूंगा किसी भी इक्वेशन में, सपोज that मैंने पुट किया यहाँ पर, यहाँ पर पुट किया, पुट इन इक्वेशन वन, तो यहाँ आ जाएगा students x is equal to k का पावर टू बाय थ्री, ठीक है। ये मैंने पॉइंट निकाल लिया यहाँ वाला, ये मैंने पॉइंट निकाल लिया, यहाँ पर क्या आया मेरे पास में k power two by three and k power one by three. इसको मैं students x one comma y one भी बोल सकता हूँ, ठीक है। आप इसको एक्स वन भी बोल सकते हैं, this is x one is equal to two by three and this is also y one is equal to k power one upon three. समझ में आया एवरीवन आपके? तो हमारे पास में पॉइंट मिल चुका, ठीक है। अब हम फर्स्ट वाले कर्व से टेंजेंट की इक्वेशन से सॉरी फर्स्ट वाले कर्व से अब हम टेंजेंट की स्लोप फाइंड करते हैं। तो बाय इक्वेशन वन, देखिए इक्वेशन वन क्या है मेरे पास में, x is equal to y square, और मैं इसका स्लोप निकालता हूं। अब देखिए आप, तो x का हो गया one differentiation, this is two y, two y d y by d x, ठीक है एवरीवन। और यहाँ से मैं d y by d x का अगर वैल्यू निकालना चाहूँ तो मुझे मिलेगा d y by d x is equal to one upon two y, this is one upon two y. अगर मैं आपसे एम वन का वैल्यू चाहता हूँ, d y by d x, d y by d x किस पे, किस पॉइंट पर साहब, x one comma y one पे, तो मुझे मिल जाएगा one upon two multiply by y one का वैल्यू है के पावर वन अपॉन थ्री। तो स्टूडेंट्स मुझे यहाँ से एम वन मिल जाएगा सर, ठीक है, बाय इक्वेशन नंबर टू। और बाय इक्वेशन नंबर टू क्या है मेरे पास में, ये रही x y is equal to k, और मैं इसका भी डिफरेंशिएशन करूंगा ताकि मुझे स्लोप मिल जाए टेंजेंट का। एक्स को छोड़ा d y by d x किया, प्लस वाई को छोड़ा और एक्स का किया one, that is equal to zero, ठीक है एवरीवन। यहाँ से देखिए मैं निकालूंगा d y by d x is equal to minus का वाई बाय एक्स, और मुझे d y by d x निकालना है, यानी कि एम टू निकालना है मुझे d y by d x at x one comma y one. तो यहाँ मैं निकालूंगा एवरीवन, माइनस के जगह माइनस, वाई के जगह पर वाई वन, यानी कि वाई वन का वैल्यू क्या है, के power one upon three, के power one upon three divided by students x का वैल्यू क्या है, के पावर टू अपॉन थ्री। तो यहाँ से मिल गया हमें एम टू। तो यहाँ से स्टूडेंट्स हमने M one and M two को फाइंड कर लिया है, ठीक है। अब अगर स्टूडेंट्स ये दोनों की दोनों टेंजेंट्स आपस में परपेंडिकुलर है तो क्या होगा students, M one multiply by M two is equal to minus one. तो यहां मैं लिख रहा हूं, देखिएगा आप, if, if both tangents are perpendicular, both tangents are perpendicular, तो क्या होगा भैया, M one multiply by M two is equal to minus one, is equal to minus one, ये वाली कंडीशन लग जाएगी। और चलिए इसको मैं सॉल्व कर लेता हूं स्टूडेंट्स, ठीक है, इसको मैं सॉल्व कर लेता हूं। यहां देखिएगा, this is M one students, one upon two power k one upon three, okay, multiply by M two का वैल्यू क्या है, ये रहा साहब, माइनस आगे ले लेता हूँ, के power one upon three divided by k power two by three student, that is equal to minus one. समझ में आया आपके? अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर k power one upon three and this is k power two upon three, दोनों के दोनों पावर्स ऐड हो जाएंगे आपस में, तो ये हो जाएगा one upon two k power one upon three plus two upon three, और ऊपर की तरफ क्या है सर, वन अपॉन थ्री के की power is equal to minus one. Minus से माइनस कैंसिल कर दीजिए, यहाँ बचेगा स्टूडेंट्स के power one upon three, के power one upon three two के power one upon three plus two upon three, तो के पावर थ्री अपॉन थ्री या फिर थ्री अपॉन थ्री को मैं वन कह सकता हूँ, तो this is only के is equal to यहाँ बचेगा भैया वन। ठीक है एवरीवन, इस के को मैं इस तरफ लेकर जाऊंगा तो के power one upon three is equal to two के। अब मैं दोनों तरफ क्या कर रहा हूँ, मैं दोनों तरफ क्यूब कर रहा हूँ ताकि मैं इस वन अपॉन थ्री को यहाँ से हटा सकूँ। तो आप हटा दीजिए क्यूबिंग बोथ साइड्स करके। ओके सर, तो स्टूडेंट्स मैंने क्या किया, वन अपॉन थ्री का भी क्यूब कर दिया एंड टू के का भी मैंने क्यूब कर दिया। यहाँ बनेगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा eight, this is eight k cube and this is also students k only, क्योंकि थ्री से थ्री तो कैंसिल हो गया। ठीक है, तो एवरीवन क्या आएगा यहाँ पर देखिए, के से के अगर मैं कैंसिल कर दूंगा तो यहाँ बचेगा one is equal to eight k square. और अब आप क्वेश्चन को एक बार दोबारा पढ़ लीजिए, आपकी यही कंडीशन आपको यहाँ पर प्रूव करनी थी कि अगर दोनों टेन, दोनों कर्व आपस में 90 डिग्री पर कट कर रहे हैं और वो तभी कटे, कट करेंगे जब ये कंडीशन होगी। तो हमने ये मान लिया कि if both tangents are cutting on the 90 degree, अगर दोनों 90 डिग्री पर कट कर रहे हैं तो ये कंडीशन होगी। दूसरी चीज़ हमने प्रूफ कर दी यहाँ पर। समझ में आया एवरीवन आपको? तो इस तरह से हम इसको यहाँ पर प्रूफ करेंगे। एक बात जो है मैं वो आपको लिखवाना चाहता हूँ स्टूडेंट्स, जो आप कहीं पर भी लिख लीजिए, वो ये है कि जैसे कि दो कर्व अगर आपस में 90 डिग्री पर कट करेंगे ना स्टूडेंट्स, तो उनकी टेंजेंट्स भी आपस में 90 डिग्री पर ही कट करेंगी। इसलिए मैंने टेंजेंट्स के बीच में रिलेशन ले लिया यहाँ पर। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर कि if two curves, if two curves are intersecting, ठीक है एवरीवन, तो ये चीज़ आप लिख लीजिएगा क्वेश्चन के स्टार्टिंग के अंदर ही। इसलिए मैंने कर्व जो कट रहे थे इसलिए उनकी जगह पर मैंने टेंजेंट यहाँ पर प्रेफर कर ली एवरीवन। ठीक है, चलिए अब हम हमारा लास्ट क्वेश्चन देखने जा रहे हैं इस वाले लेक्चर का, और चलिए देखते हैं एवरीवन। एवरीवन इस तरह का क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करा चुका हूँ, एक बार देखिए मेरे साथ साथ कि find the equation of the normals to the curve y is equal to x cube plus two x plus six which are parallel to the line this. ठीक है, क्या कहना है कि मेरे पास में भैया एक कर्व है और इस कर्व के किसी point x one comma y one पर मुझे स्टूडेंट्स नॉर्मल फाइंड करना है। अब नॉर्मल कब फाइंड कर सकता हूँ, जब मेरे पास में टेंजेंट हो। तो मैंने टेंजेंट बना ली, छोटी सी इसलिए बनाई क्योंकि ज़रूरत नहीं है ना टेंजेंट की। ठीक है, तो यहाँ पर एम वन लिख दिया और यहाँ पर मैंने नॉर्मल की स्लोप को एम टू लिख दिया। जो मेरा नॉर्मल है ना स्टूडेंट, वो क्या है, पैरेलल है इस लाइन के। आप देखिए ध्यान से, ये वाली लाइन है x plus fourteen y plus four is equal to zero. तो एवरीवन क्या मैं इस वाले लाइन की स्लोप निकाल सकता हूँ?
बिल्कुल आराम से निकाल सकता हूँ। M two is equal to क्या आएगा, माइनस का ए अपॉन बी, यानी कि minus x coefficient one and this is fourteen. Okay everyone, तो यहाँ पर मेरे पास में एम टू आ चुका है। अब आपको ये बात तो पता है कि जो इसका स्लोप होगा वही इसका स्लोप होगा, because slope of the parallel line is equal. तो यहाँ पर मैं एम टू का वैल्यू लिख सकता हूँ माइनस का वन अपॉन फोर्टीन। समझ गए क्या मेरी बात को एवरीवन? तो यहाँ तक मुझे बात समझ में आ जाती है। उसके बाद मैं एवरीवन क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा सॉल्यूशन। और एवरीवन मुझे ये बात पता है कि अगर मुझे टेंजेंट का स्लोप निकालना है, that means मुझे एम वन निकालना है, तो मुझे कर्व का डिफ्रेंशिएशन करके उसमें पॉइंट पुट करना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए आप, y is equal to x cube plus two x plus six, तो d y by d x is equal to three x square plus two, ये आ चुका है एवरीवन। और मैं इसके बाद में एम वन निकालना चाहूँगा तो वो निकलता है d y by d x at m x one comma x one comma y one. और यहाँ पर मैं एक्स की जगह पर एक्स वन को पुट कर दूंगा, this is three x one square plus two. तो एवरीवन मेरे पास में यहाँ पर एम वन आ चुका है, this is the normal, sorry this is the slope of the tangent. मुझे किसका स्लोप चाहिए, मुझे तो नॉर्मल का स्लोप चाहिए। तो मैं क्या बोलूँगा, we know that, we know that m one multiply by m two is equal to minus one. Okay, this is m one three x one square plus two multiply by m two is equal to minus one. और यहाँ से स्टूडेंट्स मुझे एम टू मिल जाएगा minus one upon three x one square plus two. ठीक है एवरीवन, इससे पहले एंड इसको आप इक्वेशन नंबर वन दे दीजिए, मैं बोलूँगा and m two is equal to minus का वन अपॉन फोर्टीन, माइनस का वन अपॉन फोर्टीन, इसको आप इक्वेशन नंबर टू देंगे और यहाँ पर इसका रीजन लिखेंगे आप, because slope of parallel lines, lines are equal. Okay everyone, और ये प्रोसेस आप वहां पर कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। चलिए, तो by equation number one and two, अब तो भैया बच्चे बच्चे को समझ में आने लगा होगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, इन दोनों को इक्वल कर दूंगा। तो यहाँ माइनस का one upon three x one square plus two that is equal to one upon fourteen minus का, और माइनस से माइनस कैंसिल होगा, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे एवरीवन तो आ जाएगा fourteen is equal to three x one square plus two, two को इधर ले आएंगे तो बन जाएगा twelve is equal to three x one square, three का आप डिवाइड कर दीजिए तो यहाँ बन जाएगा four is equal to x one square, और स्टूडेंट्स मेरे पास में x one square is equal to आ जाएगा four and x one is equal to आ जाएगा प्लस माइनस टू। तो हमारे पास में दो पॉइंट आ चुके हैं एक्स वन। और जब आप इसको कर्व इक्वेशन में पुट करेंगे, ध्यान रखना लाइन की इक्वेशन में पुट मत कर देना, हमें ये वाला पॉइंट निकालना है, लाइन तो यहाँ से जा रही है सर, समझ रहे हैं बात को। तो यहाँ पर मैं put in curve equation, और कर्व इक्वेशन क्या है, y is equal to x cube plus two x plus six. तो यहाँ पर अगर मैं एक्स वन रखता हूँ, if x one is equal to plus two, then y one is equal to two का square plus two multiply by two plus six, this is cube. Okay, ध्यान रखिए आप भी, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट प्लस टू टू ज़ा four plus six, yes, then y, y is equal to eighteen, y one is equal to आ गया एटीन। तो मेरे पास में एक पॉइंट आया two and eighteen. Yes everyone, if x is equal to minus two, तो चलिए यहाँ पर माइनस टू पुट करते हैं, माइनस टू का cube plus two multiply by minus two plus six, then y is equal to minus eight minus four plus six everyone. This is twelve, minus twelve plus six, then minus six, y is equal to minus का सिक्स। तो यहाँ मुझे y मिल गया, तो एक पॉइंट हो गया मेरे पास में minus two comma minus six everyone. समझ में आया आपके? तो ये इस तरह से मुझे दोनों पॉइंट मिल जाएंगे। अब मैं क्या कर सकता हूँ, दोनों पॉइंट मिल गए, तो एक तो इस पॉइंट के लिए टू कॉमा एटीन और दूसरा पॉइंट दिस। ठीक है एवरीवन, स्लोप मुझे मिल गया, पॉइंट मुझे मिल गए, आप इसकी इक्वेशन को फाइंड कर सकते हैं। देखिए मेरे साथ साथ मैं कर रहा हूँ इसकी इक्वेशन को फाइंड। तो देखिए एवरीवन, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल की बात करने जा रहे हैं, कैसे निकालते हैं, y minus y one is equal to M two x minus x one. ये फॉर्मूला तो आपको पता ही होगा, मैंने बता रखा है आपको। अब हमारे पास में एम टू है, दिस इज माइनस का one upon fourteen, and if हम फर्स्ट पॉइंट ले रहे हैं ये वाला टू कॉमा एटीन, ठीक है, this is x one comma y one. Okay, यहाँ पुट करते हैं y minus eighteen is equal to minus का one upon fourteen and students x minus two. समझ में आया? आप इसको सॉल्व कीजिए, fourteen minus eighteen multiply by fourteen is equal to minus का एक्स प्लस टू एवरी वन। ठीक है एवरीवन, और यहाँ पर आ जाएगा फोर्टीन वाई एक्चुअली, और उसके बाद में fourteen y minus two fifty two is equal to minus x plus two everyone. इसको आप इधर ले आइए, fourteen y plus x, this is minus two fifty four that is equal to zero. तो ये हमारी आ गई फर्स्ट नॉर्मल की इक्वेशन। दूसरा निकाल लेते हैं स्टूडेंट्स, एंड इफ पॉइंट मैं आपके सामने ले लेता हूँ, कौन सा, ये वाला minus two comma minus six. तो इस बार हमारा एक्स वन ये है, वाई वन ये है। तो देखिए y minus y one is equal to M two x minus x one है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद देखिए आप y माइनस वाई वन का वैल्यू है माइनस का सिक्स, तो प्लस सिक्स हो जाएगा, माइनस का one upon fourteen x minus यहाँ हो जाएगा इस तरह से प्लस टू। यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो fourteen y plus, अ, एटी सिक्स नहीं एटी फोर, Yes, this is minus x minus two. आप इसको इस तरफ ले आइए तो x plus fourteen y plus eighty six is equal to zero everyone. तो ये इस तरह से मुझे दोनों नॉर्मल्स की इक्वेशन यहाँ पर मिल जाएगी स्टूडेंट। समझ में आया आपके? देखिए यस, तो एवरीवन इस तरह से हमने यहाँ पर आपके सामने ये सारे के सारे डाउट डिस्कस करे हैं। कोई और डाउट हो आपका तो आप मुझे पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको हर बार मेरा कॉन्टैक्ट नंबर देता ही आ रहा हूँ, तो आप मुझे यहाँ पर व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं कोई पूछना चाहते हैं तो। और अगर ये वीडियो आपके पास किसी माध्यम से पहुँचा है और आप चाहते हैं कि सारा का सारा कोर्स आप मुझसे पढ़ें तो आप फिर भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर स्टूडेंट्स। चलिए फिर आज के लिए इतना ही, आपसे मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर और बात करेंगे स्टूडेंट्स हमारे आज के टॉपिक के आगे के टॉपिक के बारे में, that is called approximation. It is a very very useful topic basically, और हम इसके बारे में बात करेंगे अगले वाले लेक्चर में स्टूडेंट्स। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए स्टूडेंट्स ऑल द बेस्ट।